Hello guys, welcome to android pk. आज मैं आपको बताऊंगा सैमसंग का एक ऐसा Feature बताऊंगा जो आपको नहीं पता होगा और काफ़ी फ़ोन में मिलता ही नहीं है वो Feature, सिर्फ सैमसंग फ़ोन में मिलता है। बाकी कंपनियां प्रोवाइड नहीं करती है वो Feature, करती है पर ऐसा Feature प्रोवाइड नहीं करती है जो सैमसंग प्रोवाइड करता है। तो कौन सा Feature है वो देखने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दें तो वो Feature क्या है, ठीक है। वो Feature है call recording. तो आप बोलोगे आप call recording तो सब में होता है, बराबर है बात, सब में होता है। पर जब आप ऑन करते हो ना call recording को, इनबिल्ड होता रहो, इनबिल्ड फंक्शन, जो आप call recording ऑन करते हो तो आगे वाले को पता चल जाता है, वो बोलता है आपका कॉल रिकॉर्ड कर रहे हैं करके। पर सैमसंग फ़ोन में नहीं बोलता है। सैमसंग फ़ोन में एक Feature है जिससे आप कॉल रिकॉर्ड तो कर सकते हो पर आगे वाले को पता नहीं चलेगा। तो ये सैमसंग फ़ोन में मिलता है सिर्फ। तो इसको कैसे ऑन करना है और इसको कैसे ऑटो कॉल पे लेके जाना है तो वो आपको मैं पूरा डिटेल्स में बताऊंगा, सेटिंग कैसे करना है। तो वीडियो लाइक कर देना, ठीक है। तो सबसे पहले आते हैं डायलर पैड में। आप अब कोई भी नंबर डायल कर लो, देख सकते हो आप यहाँ पे मैं मोबाइल की स्क्रीन दिखा दूंगा। तो सेम आपको वही करना है, डायलर पैड में आ जाओ और कोई भी नंबर आप डायल कर लो। डायल करने के बाद आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे कॉल लगा दिया, कॉल लगा लिया। कॉल लगाने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे थ्री डॉट दिख रहे हैं। थ्री डॉट पे आपको सिंपली टैप करना है और यहाँ पे आपको कॉल रिकॉर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। मेरे इसमें स्टॉप रिकॉर्डिंग करके दिखा रहा है क्योंकि मेरे इसमें कॉल रिकॉर्ड ऑन है, ऑटो कॉल रिकॉर्ड ऑन है, ठीक है। तो इसलिए मुझे स्टॉप दिखा रहा है। आपको स्टार्ट रिकॉर्डिंग करके दिखाएगा और आगे वाले को पता नहीं चलेगा आपने रिकॉर्ड कर रहा है करके। पर एम आई वो ओप्पो वीवो में क्या होता है कि आप जब भी आप ये ऐसा करते हो तो आगे वाले को सुनाया जाता है कि हाँ भाई इसने कॉल रिकॉर्ड किया है करके। देखना ट्राई करके, आपके पास ओप्पो वीवो होगा, दूसरा मम्मी के पास अगर फ़ोन होगा तो आप ट्राई करके देख लेना, ठीक है। फिर उसके बाद आपको ये ऑटो कॉल करना है, मतलब जब भी आपको कॉल आए ये आए ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट कॉल रिकॉर्ड हो जाए। तो उसके लिए आपको आ जाना है फिर से कॉल पे, ठीक है। कॉल पे मतलब जैसे डायलर पैड है ना, जैसे आए थे आप तो वैसे डायलर पैड पे आ जाओ। फिर से डायलर पैड पे आने के बाद आप सकते हो यहाँ पे कोई कॉल डायल नहीं करना है आपको, सिर्फ थ्री डॉट पे टैप करना है। थ्री डॉट पे टैप करो, देखो मैं सिंपली वैसे ही कर रहा हूँ जैसा आपको करना है वैसे ही मैं करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो उसके बाद सिंपली टैप कर, टैप करना है आपको थ्री डॉट पे। थ्री डॉट पे टैप करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे कॉल सेटिंग का एक ऑप्शन दिखेगा, सेटिंग, ठीक है। सेटिंग में आ जाओ। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे को कॉल रिकॉर्ड का ऑप्शन आ रहा है। रिकॉर्ड पे आप टाइप टैप कर दो। रिकॉर्ड पे टैप करने के बाद आप देख सकते हो ऑटो कॉल रिकॉर्ड का ऑप्शन है, इसको आपको ऑन कर देना है, बस सिंपल। इसको ऑन करने के बाद आप देख सकते हो आपको जब भी कॉल आएगा या फिर आप जब भी कॉल करोगे किसी को, ऑटो कॉल रिकॉर्ड होगा और आगे वाले को पता नहीं चलेगा आपने कॉल रिकॉर्ड किया है करके। तो ये काफ़ी अच्छा फंक्शन है, आपको यूज़ करना चाहिए और काफ़ी बेनिफिट भी है इसके। कोई भी नंबर अगर आपको कोई दे रहा है तो लिखने की ज़रूरत नहीं, सीधा कॉल रिकॉर्ड हो जाता है, उसमें से आप फिर बाद में डायल टाइप भी कर सकते हो नंबर। तो वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।